इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक भी डाउट नहीं रहेगा अबाउट Krea dot A I.
नहीं नहीं ठीक नहीं हो रहा आप गलत कर रहे हैं।
तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आना है क्रोम में। यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली सर्च कर लेना है Krea Ai. जैसे ही आप सर्च करोगे तो आपके पास ये वेबसाइट दिखेगा, इसे आपको ओपन करना है। ओपन करने के लिए मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप ओपन करोगे ना भाई तो आपके पास इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। इसका जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला टूल है वो है यहाँ पर अपस्केल एंड इन्हेंस। इसका इस्तेमाल करना अगर आप लोग सीख गए तो आप लोग ब्लरी इमेज को भी हाई क्वालिटी यानी फुल एच डी फोर के में कन्वर्ट कर सकते हो। वो कैसे मैं आपको सब कुछ बताऊंगा भाई, इसलिए वीडियो बिना स्किप किए हुए लास्ट तक जरूर देखना। एंड उसके बाद ये रियल टाइम क्रिएशन, मतलब आप लोग इधर कुछ ड्राइंग करोगे तो उसका रियल टाइम इमेज बनेगा, इसका भी इस्तेमाल करना मैं आपको इसके साथ ही सिखाऊंगा, मतलब इसी वीडियो में सिखाऊंगा। तो सबसे पहला काम आपका होना चाहिए अकाउंट बना लें, क्योंकि अगर आप लोग पहले काम कर लेते हो और बाद में अकाउंट बनाते हो तो आपको दिक्कत हो सकता है, आपका मेहनत बर्बाद हो सकता है। इसलिए सबसे पहले आपको अकाउंट बनाना है। तो अकाउंट बनाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। साइन इन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा continue with Google and email. तो अब आपको यहाँ पर कंटिन्यू विथ गूगल के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको आपका ईमेल आईडी दिख जाएगा, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके उसे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर कह रहा है कि आपको इसका टर्म्स एंड कंडीशन जो है वो फॉलो करना होगा। तो फॉलो करने के लिए आपको सिंपली कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। तो भाई अब आपका अकाउंट बनकर रेडी हो चुका है। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर सबसे पहले यूज करने वाले हैं रियल टाइम जनरेशन, उसके बाद अपस्केल एंड एनहेंस एंड वगैरह वगैरह आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले रियल टाइम जनरेशन। इसे यूज करने के लिए आपको यहाँ पर रन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। मैं यहाँ पर पहले भी यूज कर चुका हूँ इस एआई टूल का, तो मेरे को कुछ डिफरेंट दिखता है, आपको भी कुछ इसी प्रकार का दिखेगा या फिर थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। तो मैं आपको अब बताता हूँ रियल टाइम जनरेशन में जितने भी टूल आपको देखने को मिलते हैं सभी के बारे में मैं आपको थोड़ी जानकारी दे देता हूँ ताकि आपको यूज करने में थोड़ा आसानी हो। जैसे सबसे ऊपर में आपको दिखेगा टेक्स्ट टू इमेज। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो एक प्रकार का यहाँ पे बॉक्स ओपन हो जाएगा, मतलब यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट बॉक्स दिखेगा जहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट लिखना है और उसके हिसाब से आप जनरेट कर सकते हो इमेज। अब यहाँ पे आगे आपको दिखेगा इमेज टू इमेज, ये इंपॉर्टेंट है रियल टाइम जनरेशन के लिए, कैसे मैं आपको आगे बताऊंगा। अब यहाँ पर स्क्रीन टू इमेज, यहाँ पर कैमरा है, उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट एंड मूव, इसके ऊपर क्लिक करके आप किसी भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर सकते हो एंड इसे मूव कर सकते हो। यहाँ पर इस प्रकार का और भी शेप ऐड करने के लिए यहाँ से आप ऐड कर सकते हो। जैसे, जैसे मैं यहाँ पर एक सर्कल को सेलेक्ट कर लिया हूँ और इसे यहाँ पर मैं आसानी से ऐड कर सकता हूँ। एंड आगे जनरेट इमेज, यहाँ से आप इमेज जनरेट करने के लिए कमांड दे सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पर अगर आप लोग इमेज अपलोड करना चाहते हो तो अपलोड कर सकते हो। एंड अगर आप लोग कुछ ड्रॉ करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करो एंड इस प्रकार से इसे ड्रॉ कर दो यहाँ। एंड उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इरेजर, आप इरेजर से यहाँ पर ड्रॉ की हुई चीज़ों को मिटा सकते हो। अगर आप लोगों को ये पसंद नहीं आया, मतलब मिटा दिए या फिर गलती से मिट गया, अगर आप लोग इसे बैकअप करना चाहते हो, बैक करना चाहते हो, तो आप लोग यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करके बैक कर सकते हो, या फिर फिर से इसे रीडू करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करके रीडू कर सकते हो। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ दोस्तों, यहाँ पर जो भी मैं करते जा रहा हूँ ऊपर से वही चीज़ें यहाँ पर बदलाव होता जा रहा है। आप चाहे तो बहुत अच्छी से अच्छी इमेज जनरेट करवा सकते हो, और या फिर जिस प्रकार से मैं यहाँ पर आगे कमांड देता जा रहा हूँ उसी प्रकार से यहाँ पर आगे इमेज बनते जा रहे हैं। तो ये एक नॉर्मल सा चीज़ हुआ जो इसका इस्तेमाल बहुत हाई लेवल पे करना जानता है या फिर करना चाहता है वो कर सकता है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपनी भद्दी से भद्दी इमेज को हाई क्वालिटी में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ पर एनहेंस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एनहेंस के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। सबसे पहले आपको उस इमेज को यहाँ पे अपलोड कर देनी है जिस इमेज को आप हाई क्वालिटी में कन्वर्ट करना चाहते हो या फिर 4K में कन्वर्ट करना चाहते हो। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप के ऊपर क्लिक कर देना है। आप पहुँच जाओगे अपने फाइल में। यहाँ पर आपको वो इमेज सेलेक्ट कर लेना है जिस इमेज को आप अपस्केल करना चाहते हो। यहाँ पर देख सकते हो इमेज अपलोड हो चुकी है। इमेज अपलोड होते ही इमेज में जो भी चीज़ें यहाँ पे है उसका प्रॉम्प्ट यहाँ पे बना करके दे चुका है। अब आपको इमेज की क्वालिटी कितनी हाई करनी है, जैसे टू एक्स करनी है, एक्स करनी है, एट एक्स, मतलब जिस हिसाब से आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उस हिसाब से इमेज तो आएगा, लेकिन आपका क्रेडिट भी उतना ही खर्च होगा। जैसे एक दिन में आप तीन इमेज बना सकते हैं, मतलब दो एक्स में बनाएंगे तो तीन से ज़्यादा इमेज बना सकते हैं, या फिर अगर आप फोर एक्स में इमेज बनाते हैं तो आप यहाँ पे तीन इमेज से ज़्यादा इमेज नहीं बना पाएंगे। जैसे मैं इस इमेज को फोर एक्स में ही बनाना चाहता हूँ एंड यहाँ पर आगे इसे नीचे करना है एंड किस प्रकार का स्टाइल आप लोग रखना चाहते हो, यहाँ पर फोटो रियलिस्टिक कर दो, जैसा भी आप लोग रखना चाहते हो उस प्रकार का रख सकते हो। मैं यहाँ पे नन रहने देता हूँ। तो अब आपको सिंपली यहाँ पे एनहेंस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एनहेंस के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कोने में दिख जाएगा एनहेंस हो रहा है। एंड दोस्तों अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि इमेज एनहेंस हो चुका है। इसको सिंपली आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इस प्रकार का ऑप्शन दिखेगा, या फिर आपका ये सेलेक्ट रहेगा तो आपको इस प्रकार से दिख जाएगा। जैसे पहले इमेज कुछ इस प्रकार का था, अभी एनहेंस होने के बाद इमेज कुछ इस प्रकार का हो चुका है। अगर आप लोग इस इमेज का व्यू चेंज करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करके आप लोग कर सकते हो, या फिर यहाँ पे नीचे में क्लिक करके कर सकते हो। अगर आप लोग इन्हेंस की गई इमेज को डाउनलोड करना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे आपको डाउनलोड के आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है, तो आपका इमेज जो है डाउनलोड हो जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हो कि इमेज डाउनलोड हो चुकी है। इसे देखने के लिए इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो।
तो दोस्तों गजब, आप इसे जूम करते जाओ लेकिन इमेज फटने का नाम ही नहीं हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। लाइक करने के पैसे नहीं लगते, लेकिन मेरा उत्साह ज़रूर बढ़ जाएगा, क्योंकि अभी आप लोग यहाँ पे टाइम देख सकते हो यार, इतनी रात को जग करके आप लोगों के लिए सिर्फ वीडियो शूट करता हूँ। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप लोगों को इसी प्रकार की और भी ए आई टूल की ट्यूटोरियल देखनी है तो एक बार Ai job यूट्यूब चैनल को ज़रूर देखें, ज़रूर विजिट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।